गृहमंत्री सुशील कुमार शिंदे ने भगवा आतंकवाद वाले बयान के लिए भारतीय जनता पार्टी से माफ़ी मांगकर मामले को ठंडा करने की कोशिश की। बीजेपी ने भी शिंदे की माफ़ी को स्वीकारते हुए सरकार को थोड़ी राहत दी, लेकिन आरएसएस शिंदे को माफ़ करने के मूड में कतई नहीं है। बजट सत्र से पहले गृहमंत्री सुशील कुमार शिंदे ने हिंदू आतंकवाद संबंधी विवादास्पद टिप्पणी पर खेद ज़ाहिर करके एक बड़ा यू टर्न लिया। विपक्ष के साथ चले आ रहे टकराव को खत्म करने की कोशिश के तहत शिंदे ने अपने बयान के लिए माफ़ी मांगी, जिसे मुख्य विपक्षी दल भारतीय जनता पार्टी ने स्वीकार कर लिया। इससे पहले बीजेपी ने शिंदे के खिलाफ मोर्चा खोलते हुए कहा था कि अगर शिंदे भगवा आतंकवाद पर दिए बयान को वापस नहीं लेते तो वे संसद नहीं चलने देंगे। ये बीजेपी की धमकी का ही असर था कि शिंदे ने तुरंत एक बयान जारी कर हिंदू आतंकवाद पर अपनी टिप्पणी के लिए माफ़ी मांगते हुए कहा कि उनका मकसद आतंकवाद को किसी धर्म से जोड़ने का नहीं था।
A disturbing fact remains that his statement has given reasons for a hostile country like Pakistan uh, to take a ground that, uh, look, here is a home minister who himself claims in India that political parties indulge in terror, giving hand and an upper hand to terrorists like Hafiz Saeed to make statements against India is a matter of deep concern. But having said that, we accept the apology.
वहीं आरएसएस ने भी गृह मंत्री की टिप्पणी पर असंतोष जताया।
Based on his statements against RSS and BJP, many terrorist groups across the border from Pakistan have issued statements calling uh, for India to be declared a terrorist state, etc. We are surprised that the Home Minister in his statement yesterday was silent on all those forces.
शिंदे के बयान पर बीजेपी और संघ के रुख में एक बड़ा अंतर देखने को मिला, जिसे राजनीति के जानकारों ने एक रणनीति करार दिया। 2014 के लोकसभा चुनाव में सत्ता का सपना पाले बैठी बीजेपी अब अपनी छवि को लेकर किसी भी तरह का कोई रिस्क नहीं लेना चाहती। यही वजह है कि उन्होंने हिंदू आतंकवाद पर गृहमंत्री शिंदे की माफ़ी स्वीकार कर इस मामले को खत्म कर दिया। आरएसएस की बात करें तो उसकी ऐसी कोई राजनीतिक मजबूरी नहीं है, इसीलिए वे भाजपा के पारंपरिक हिंदू वोट बैंक को फिर से इकट्ठा करने के लिए हिंदुत्व को ही वापस अपना प्रमुख चुनावी एजेंडा बनाते दिख रहे हैं।